हेलो गाइस, वंस अगेन आपका स्वागत है फिर से एक बार अब्रॉड कीड़ा चैनल पे। आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप एमबीए के लिए प्लान कर रहे हैं वो भी इटली की कंट्री से, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा वीडियो रहेगा। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ओनली ऑन यूनिवर्सिटीज़ बताऊंगा और उन यूनिवर्सिटीज़ में क्या क्राइटेरिया है, कितनी क्या फीस है उस प्रोग्राम के रिलेटेड, तो ये सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो, जैसे मैंने आपको पूरा इंट्रोडक्शन तो स्टार्टिंग में दे ही दिया कि इस वीडियो में अपन बात कर, करने वाले हैं। जैसे अपन स्टार्ट करते हैं, मूव ऑन करते हैं, पहली यूनिवर्सिटी जो अपनी लिस्ट में आती है वो आती है S D A Bocconi school of management. जैसे कि आपने नाम भी सुना है, काफ़ी ज़्यादा वेल नोन यूनिवर्सिटीज़ है, एज अ मेंशन भी किया लीडिंग एमबीए यूनिवर्सिटीज़ है। काफ़ी ज़्यादा इसका ट्रांसफॉर्मेटिव जर्नी, लर्निंग एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा, जो इनका knowledge in a simulations and diverse environment offering a wide and flexible variety of program that suit concern personal need. Simple सा है, अगर आप टारगेट कर रहे हो एस डी ए बगोनी तो इसका जो करिकुलम है जो एमबीए प्रोग्राम के लिए, and by the way Italy जाना ही जाता है अपने लग्जीरियस फेमस ब्रांड्स के लिए। अगर आप प्लान करते हैं इस यूनिवर्सिटीज़ को तो काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ आपके लिए ऑप्शंस रहेगी। सो, क्या क्यू एस रैंकिंग है? According to two thousand twenty तो Q S ranking is eleven and as of now two thousand twenty four release हो चुकी है, उसके रिगार्डिंग मैंने आपको वीडियो मिल जाएगा कितनी इसकी ओवरऑल रैंकिंग है। यूनिवर्सिटी टाइप प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, मिलानो इटली में इसका लोकेशन है। रिक्वायरमेंट जी आर ई में एक सौ अट्ठावन प्लस मार्क्स आपके रहेंगे रिक्वायरमेंट एंड छह सौ पचास प्लस आपका जीमैट आपका रहेगा। ऑलमोस्ट जो एवरेज फीस है पर ईयर की वो सिक्सटी टू थाउजेंड अराउंड या sixty three thousand euro per year का आपका चार्जेस रहेगा, ओनली ऑन ट्यूशन फीस आपकी ये रहेगी एवरेज फीस जो आपकी है। सो मेक श्योर आप इसको एक बार पर्टिकुलर डिटरमाइन कर लीजिएगा किस स्पेशलाइजेशंस में आप एमबीए अपना परस्यू करना चाह रहे हैं, क्योंकि स्पेशलाइजेशंस भी वेरी करती हैं ट्यूशन फीस के according, sorry tuition fees vary करती है स्पेशलाइजेशंस के अकॉर्डिंग। जस्ट मैंने सारी स्पेशलाइजेशंस का एनालिसिस किया एंड ओवरऑल मैंने जो एवरेज था वो यहाँ पे मेंशन किया है सभी यूनिवर्सिटीज़ का। Then Bologna university है स्कूल, जिसका एक मैनेजमेंट का स्कूल है, नाम जाना जाता है, ये यूनिवर्सिटीज़ है। और बाय the way सबसे पुरानी यूनिवर्सिटीज़ भी इसको बोला जाता है क्योंकि ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटीज़ है एंड पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ के होने साथ साथ काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ भी है। काफ़ी अदर रिलेटेड फील्ड में आप देखो, इंजीनियरिंग में, एस टी एम फील्ड में, मैनेजमेंट फील्ड में तो काफ़ी अच्छा है। Almost one zero double eight में इसका एस्टेब्लिशमेंट था, टॉप नॉच कंट्रीज है। और जैसे कि मेंशन है around eighty six thousand five hundred students in its eleven school. Almost जो इलेवन स्कूल्स हैं बलोनी यूनिवर्सिटी, उसमें eighty six thousand five hundred international students पढ़ते हैं फॉर स्पेसिफिक एमबीए Best M B A college in Italy इसको बोला भी जाता है। मेरे अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा ऑप्शन है बलोनी यूनिवर्सिटी। सिंपल सा प्रोसेस रहता है। प्रोसेस भी मैंने आपको एक सेपरेट वीडियोस में बताया, एक कोर्स के रिगार्डिंग मैंने कोर्स पिक किया था for I think aerospace engineer engineering management के रिगार्डिंग वो कोर्स था, जिसके ऊपर पूरा मैंने एप्लीकेशंस प्रोसेस बताया था। अगर आपको और किसी एप्लीकेशंस के रिगार्डिंग प्रोसेस जानना है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, तो मैं आपको उसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो आपको बना के दे सकता हूँ, तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। Then ranking की बात करें, वन सिक्सटी सिक्स रैंकिंग है इसकी क्यू एस में। यूनिवर्सिटी टाइप पब्लिक है, बलोनी इटली में एस्टेब्लिश है। जीमेट स्कोर की फाइव हंड्रेड फिफ्टी प्लस आपका जीमेट स्कोर होना चाहिए और इंग्लिश प्रोफेंसी का टेस्ट आपका रिक्वायरमेंट रहेगा। Then आपका वो आईएल्स या टोफेल होता हो सकता है and around thirty five thousand आपका पर ईयर का इसका चार्जेस रहेगा, एवरेज ट्यूशन फीस जिसे अपन बोलते हैं। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं university Polytechnic di Milano university, इसको एटीन सिक्सटी थ्री का एस्टेब्लिशमेंट है। Among the top universities in Italy, काफ़ी ज़्यादा वेल नोन यूनिवर्सिटीज और टॉप यूनिवर्सिटीज में काउंट होती है इटली में। Across forty two thousand forty two thousand students pursuing कर रहे हैं इस यूनिवर्सिटीज़ में, जो कि आप देख सकते हो मल्टीपल डिसिप्लिन में, जैसे कि मल्टीपल स्ट्रीम्स में इंजीनियरिंग हुआ, आर्किटेक्चर हुआ, design. Polytechnic di Milano has two main campus, सिर्फ ओनली दो मेन कैंपस इसके अंदर, city of Milan and five other campus in various region. जो मेन कैंपस है वो मिलान है, बाकी के जो पांच कैंपस हैं वो अलग अलग रीजन में सिचुएटेड है। ओके, then जो अपना है क्यू एस रैंकिंग आप देखेंगे वन फोर्टी टू इसकी Q S ranking, university type public है और लोकेशंस मिनाल मिनाल में इसका रेसिडेंस है इसका और लोकेशन है सिचुएटेड। रिक्वायरमेंट आप फोकस करेंगे तो सेट सर्टिफिकेशंस का रिक्वायरमेंट आपका रहेगा, almost in subject English and math का रहेगा और एक्ट में आपका ट्वेंटी, एक्ट स्कोर ऑफ ट्वेंटी आपका रहेगा। S A T subject in physics mathematics with a score at least five hundred in each subjects में आपका रिक्वायरमेंट रहेगा। Then G R E में फोकस करते तो वन फिफ्टी थ्री प्लस आपका स्क्वायर स्कोर रहेगा। आपका स्कोर मिनिमम आपका स्कोर इतना होना चाहिए, अगर आपका इससे प्लस होता है तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। आप अदर कोर्सेज या अदर स्पेशलाइजेशंस के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। For example ji sorry next जो आपका एंट्रेंस है वो जीमेट, जीमेट के थ्रू भी आपका फाइव हंड्रेड प्लस आपका रिक्वायरमेंट रहेगा in the two sections, verbal and quant section में आपका होना चाहिए। ट्यूशन फीस की बात करें तो थर्टी नाइन थाउजेंड अराउंड आपका ट्यूशन फीस पर ईयर का है, जो ऑलमोस्ट आपका टच कर सकता है अगर स्पेशलाइजेशंस के बाद फोर्टी टू थाउजेंड के अराउंड या फोर्टी थाउजेंड के अराउंड आप देखोगे तो। रोम यूनिवर्सिटीज पे अपन बात करते हैं। रोम यूनिवर्सिटी जिसका एस्टेब्लिशमेंट टू थाउजेंड इलेवन में और काफ़ी ज़्यादा वेल नोन है इन रोम में, रोम में ही सिचुएटेड है और जो अपने एम बी ए प्रोग्राम के लिए काफ़ी ज़्यादा नोन भी है ये यूनिवर्सिटीज़। If already देखें तो वन फिफ्टी नेशन से अराउंड से जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे पढ़ने के लिए आते हैं, तो ये एक प्लस पॉइंट है इस यूनिवर्सिटीज़ का if you are interested in this university. Okay, then वो करते हैं अपन इसकी रैंकिंग पे। Almost three hundred twenty two इसकी रैंकिंग है। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है, जैसे मैंने बताया रोम एस्टेब्लिशमेंट है। टोफिल सेवेंटी फाइव प्लस आपका स्कोर रिक्वायरमेंट रहेगा। Then IELTS का जो रिक्वायरमेंट है सिक्स प्लस है। Then P T E का फोर्टी सेवन प्लस। जो इसकी फीस है ऑलमोस्ट एट्टी थाउजेंड यूरो है। एवरेज फीस है, स्पेशलाइजेशंस वाइज वेरी करेगी, तो आपको एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके चेक करना है कि इसकी फीस अप्रोक्सीमेटली कितनी है। Then move on करते हैं जो यूनिवर्सिटी है next E S C P Europe की जो बिजनेस स्कूल है काफ़ी ज़्यादा नोन है। ये बेसिकली अपने बिजनेस प्रोग्राम के लिए ही नोन है। आप इससे पहले जो यूनिवर्सिटीज़ थी वो एम बी ए के साथ साथ किसी अदर डिसिप्लिन में भी नोन थी। फॉर एग्जांपल बलोनी यूनिवर्सिटीज़ है, वो इंजीनियरिंग में भी ज़्यादा नोन है। Then ये सिर्फ ओनली ऑन एम बी ए के लिए, अगर आप चाहते हो पूरा करिकुलम आपको एम बी ए में, then आप एम बी ए के लिए इसको प्रेफर कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ओनली ऑन बिजनेस स्कूल है, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा। Then Q S world ranking इसकी ट्वेंटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है, टोरिनो इटली में इसका लोकेशन है। जी आर ई स्कोर इसका three hundred seventy plus and GMAT आपका सेवन हंड्रेड प्लस। जैसा ही मैंने बताया ऑलमोस्ट ये बी स्कूल है तो इसका G R E score GMAT score काफ़ी ज़्यादा हाई भी रहेगा as compare to other university, जहाँ आपको फाइव फिफ्टी या फाइव हंड्रेड प्लस स्कोर पे भी आपको टॉप यूनिवर्सिटीज़ मिल रही थी। सेम इसकी जो अगर आप इसमें लेंगे बी स्कूल्स में तो आपको सेवन हंड्रेड प्लस आपका रिक्वायरमेंट रहेगा जीमैट का ओनली ऑन, तभी इसकी जो रैंकिंग है वो ट्वेंटी है ऑलमोस्ट क्यू एस रैंकिंग में and around as of two thousand twenty two के अकॉर्डिंग। और एवरेज फीस इसकी रहेगी for M B A specialization M B A program के लिए थर्टी सेवन से लेके थर्टी एट थाउजेंड के अराउंड। ओके, मेक श्योर आपको एक बार ये भी क्रॉस वेरीफाई करना है किस स्पेशलाइजेशन के लिए आप इंटरेस्टेड हैं इसमें एम बी ए में, क्योंकि वेरियस स्पेशलाइजेशंस होती हैं तो उसके लिए भी फीस डिफर करती है कहीं ना कहीं। यूनिवर्सिटीज़ ऑफ पीसा पे अपन बात करते हैं। Okay, then university of Pisa M B A college के लिए भी नोन है, जो welcome students यहाँ पे किए जाते हैं फाउंडेड में। आप देखोगे इसका काफ़ी ज़्यादा ओल्ड यूनिवर्सिटीज़ है, थर्टीन थर्टीन फोर्टी थ्री की यूनिवर्सिटीज़ है। और if you have been celebrating man of science like Galileo Galilei and you must have the delight know that was then a students the prestige universe prestige universities में काउंट होती है। अगर आप ऐसी यूनिवर्सिटीज टारगेट कर रहे हो जहाँ पे एलुमनाई नेटवर्क काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग है, then जो यहाँ पे स्टडी कर चुके हैं कुछ ऐसे साइंटिस्ट जिसकी वजह से यूनिवर्सिटीज़ भी नोन है और काफ़ी पुरानी है, तो आपको ये टारगेट करनी चाहिए यूनिवर्सिटीज़ ऑफ पीसा। सिंपल सा इसका भी एप्लीकेशन प्रोसेस रहता है, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको जस्ट रजिस्ट्रेशन करना रहता है, then वो आपको पूरा एप्लीकेशन आपको इंग्लिश और इटालियन लैंग्वेज में रहता है, आप उसको कन्वर्ट करके उसको चेक करके डायरेक्टली एप्लीकेशंस जो स्टेप्स हैं उनको फॉलो करके आप फिल कर सकते हो। अगर डाउट आता है तो आप मुझसे रीच आउट करके पूछ भी सकते हो। Then ranking की थ्री हंड्रेड एटी एट रैंकिंग है, पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ है, पीसा में एस्टेब्लिश है।
I E L T S score seven plus है। बाकी की आपकी यूनिवर्सिटीज़ में आपको सिक्स सिक्स पॉइंट फाइव था, बट यहाँ पे आपका सेवन प्लस रहेगा। Then TOEFL का नाइन्टी प्लस रहेगा। ऑलमोस्ट एट थाउजेंड यूरो आपका फीस यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगी। और बाकी का एम I am school की बात करें, ट्रेस्टी स्कूल ऑफ मैनेजमेंट, इसका जो अराउंड है एम बी ए के लिए ये नोन है। जैसे अभी आपने देखा था ई एस सी पी, जिसके लिए वो नोन था soft only on business schools के लिए। Same for founded nineteen eighty eight में इस्टेब्लिशमेंट है इस यूनिवर्सिटी का। Then basically ये इन्हेंस करती है आपकी स्किल्स को, आपके जॉब प्रोस्पेक्टस को, हेल्प भी करेगी आपकी लीडरशिप्स को, और आपको जो जॉब प्लेसमेंट्स होते हैं उसमें भी आपको कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। थर्टी इन इटली है और thirty year in Italy and in the world, काफ़ी ज़्यादा पुरानी है, इस वजह से नाइनटीन एटी एट का इस्टेब्लिशमेंट है, इसी वजह से मैंने आपको बोला। तो ओनली ऑन बिजनेस स्कूल्स के भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। अगर आप यूनिवर्सिटीज़ टारगेट कर रहे हो तो उसका एक प्लस पॉइंट है अदर वे में। अगर आप और ओनली ऑन बिजनेस स्कूल देख रहे हो तो उसका एक प्लस पॉइंट है उसके करिकुलम को लेके एंड एलुमनाई नेटवर्क को लेके। Then ranking one fifty one non profit organisations है, ट्रिस्टी में स्टेप लोकेशन है इसकी। बैचलर डिग्री की बात करें रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, और जीमेट स्कोर आपका five hundred to six hundred के बीच में वेरी करेगा आपका। इन बिटवीन इतना भी स्कोर आता है तो आप इजीली यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। नॉन इंग्लिश स्पीकर्स के लिए आपको टोफिल्स रहेगा, जिसका रिक्वायरमेंट आपका कहीं ना कहीं सिक्स पॉइंट फाइव के अराउंड रहेगा। अगर आपका इतना है तो आप इजीली अप्लाई कर सकते हो एंड क्वालिफाई करते हो। एवरेज फीस की बात करें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका यूरो समथिंग अराउंड इतना आपका आपको पे करना रहेगा per year. Then Swiss school of management, आपने I think काफ़ी ज़्यादा नाम सुना होगा इस यूनिवर्सिटीज़ का, काफ़ी ज़्यादा वेल रेप्यूटेड यूनिवर्सिटीज़ है, अपने एम बी ए प्रोग्राम के लिए काफ़ी ज़्यादा नोन है और इसका जो ब्रांड है वो भी काफ़ी ज़्यादा नोन है। None of our business schools and practical knowledge और जिन इन यूनिवर्सिटीज़ या टाइप से इंडस्ट्री से टाइप से वो काफ़ी ज़्यादा वेल नोन है। तो इस वजह से ये यूनिवर्सिटीज़ भी कहीं ना कहीं आपकी लिस्ट में आती है। आप इसको पहले से ही जानते हैं तो आप अपनी इसको लिस्ट में रख भी सकते हैं। यूनिवर्सिटीज़ टाइप प्राइवेट है, जैसे यहाँ पे लोकेशंस आप देखेंगे रोम में, इटली में इस टाइप लोकेशंस है। जीमेट का six eighty plus, then I E L T S seven point five. इसी वजह से जो इसका जीमेट एंड आईएल्स का जो रिक्वायरमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा हाई। वहीं आपको सिक्स पॉइंट फाइव देखने को मिला था, यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव है। आईएल्स टोफिल का वन हंड्रेड फाइव प्लस आपका रिक्वायरमेंट रहेगा। बैचलर डिग्री आपकी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से होनी चाहिए, वो भी मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से आप चेक कर सकते हो आपकी जो डिग्री है वो वैलिड है कि नहीं है। एवरेज ट्यूशन फीस जो आपकी रहेगी पर ईयर की सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड आपकी ट्यूशन फीस रहेगी स्विस स्कूल की। Then move on करते हैं एस टी जॉन्स यूनिवर्सिटीज़ पे। जो यूनिवर्सिटीज़ है, universities known for only on for M B A, S T John's university prestigious B schools में आता है। बी स्कूल जैसे ही अपन ने स्टार्ट किया था अपन यूनिवर्सिटीज़ पे, then अब बी स्कूल से अपन फोकस कर रहे थे। Historic setting and highlight tech classrooms basically known है इस वजह से। और इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है, आप जाके चेक भी कर सकते हो इसके गैलरीज व्यूज पे, वो आपको पूरा एक्सप्लेन कर देंगे क्या एनवायरनमेंट है क्या है।
Then saver requirement की बात करें स्पेसिफिक प्रोग्राम एमबीए के लिए थ्री पॉइंट फाइव आपका जीपीए रिक्वायरमेंट है। Average S A T score one one eight zero and average A C T score is twenty six. Bachelor degree recognise होनी चाहिए। जीमैट का आपका फाइव हंड्रेड सेवेंटी प्लस आपका स्कोर का रिक्वायरमेंट है। ट्यूशन फीस जो वेरी करेगी आपकी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड से लेके थर्टी फाइव थाउजेंड यूरो के अराउंड आपकी कहीं ना कहीं लाई करेगी यूनिवर्सिटी। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है, वन नाइन्टी फोर रैंकिंग है इसकी। ओके, then move on करते हैं लुश यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर, जिसको दिया गया liberal university international. Basically Italy में लिखा है तो आपको पढ़ना नहीं आ रहा होगा, मुझे आइडिया है कि क्या लिखा है, इस वजह से मैं आपको इंग्लिश में एक्सप्लेन कर रहा हूँ क्या नाम है। जो नेम है वो बेसिकली नोन किया गया था लुश एंड लुश से Guido Carli in the independent private university located in Rome, founded nineteen seventy four में हुई थी। Over decade Italy M B A के लिए ही नोन है, इस वजह से जो प्रोग्राम है इसका काफ़ी ज़्यादा नोन आता है। अराउंड टेन थाउजेंड आपके अराउंड इसका चार्जेस हैं आपका यूनिवर्सिटीज़ का। इस प्रोग्राम की प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है, रोमेनिया इटली में सिचुएटेड है। Ninety one to around one hundred इसका एस्टेब्लिशमेंट रहता है। जी मैट स्कोर आप देखो five hundred fifty plus, G G R E score one forty five. इसमें आप दोनों ही से G R E and G MAT के बेसिस पे आप एडमिशन ले सकते हो। वर्बल एंड वर्बल सेक्शन के लिए वन फोर्टी फाइव और क्वांटिटेटिव सेक्शन के लिए भी सेम रहेगा। ओके, अब बैचलर डिग्री रिकॉग्नाइज होनी चाहिए, ये सेम है। ये टेन यूनिवर्सिटीज़ थी। अगर आप इंटरेस्टेड हो इन टेन यूनिवर्सिटीज़ में तो आप इनको एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके चेक कर सकते हो। स्पेशलाइजेशन वाइज चेक करिए तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा अप्लाई करना। एक पूरा प्रोसेस एंड डेडलाइन क्या है इनकी भी ये भी चेक करिए। अगर आपको प्रॉब्लम आती है किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको पूरी गाइड करूंगा इसके रिलेटेड। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.